Hello students, welcome to my YouTube channel Silver Library. आज हम ISC का computer साइंस का हम थ्योरी क्वेश्चंस रिवाइज करेंगे। तो ज़्यादातर क्या होता है कि ना हम हर topic का ना हम प्रोग्राम्स अच्छे से प्रैक्टिस कर लेते हैं, लेकिन उसका थ्योरी क्वेश्चंस भूल जाते हैं रिवाइज करना, तो हम वही करेंगे। सबसे पहला हमारा क्वेश्चन आता है इनहेरिटेंस के ऊपर। व्हाट इज़ इनहेरिटेंस? तो इनहेरिटेंस का जो topic है उसमें जितने भी उसके टाइप्स हैं और उसमें डेफिनेशंस हैं वो करना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि सिंगल इनहेरिटेंस क्या होता है, मल्टी लेवल इनहेरिटेंस क्या होता है, हायरार्किकल इनहेरिटेंस क्या होता है, ये सब। फिर उसके बाद आता है इंटरफेस, ठीक है। इंटरफेस का इंटरफेस का क्वेश्चन बहुत बार आया भी है और इस बार भी आने के चांसेस हैं, तो इसका भी अच्छे से कर लेना। और फिर डिफरेंसेस भी आ सकता है, क्लास और इंटरफेस के बीच में डिफरेंस क्या है, एक्सटेंड्स और इम्प्लीमेंट्स का डिफरेंस क्या है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, एक्सटेंड्स और इम्प्लीमेंट्स, ठीक है। ये एज अ डिफरेंस में भी ना आए, डेफिनेशन में भी आ सकते हैं या फिर कोई भी शॉर्ट फिलअप या फिर ऐसे में आ सकते हैं। फिर उसके बाद है ओवरलोडिंग एंड ओवरराइडिंग का डिफरेंस, ठीक है, ये भी आ सकता है। फिर आता है what is abstract method. Method का मेथड का जो चैप्टर है उसमें जितना भी जितने भी रिकर्शन बेसिकली वो बेस केस और अ, जितने भी एक्सेप्शन हैंडलिंग वगैरह जितने भी प्रोग वो Java के अंदर वो जो मेथड वाले चैप्टर के अंदर जितने भी आते हैं वो करना बहुत इंपॉर्टेंट है, तो वो भी कर लीजिएगा। जैसे कि हमारा ये सुपर कीवर्ड है, दिस कीवर्ड है, ठीक है, उन सब का आ सकता है क्वेश्चंस। फिर उसके बाद हमारा एक्सेप्शन हैंडलिंग आ जाता है, जो कि एक बहुत ही पावरफुल मैकेनिज्म है to handle the run time errors, ठीक है, ताकि नॉर्मल फ्लो मेंटेन होता रहे। और, और भी बहुत सारे कीवर्ड्स हैं, try, catch, finally, throw, throws, ठीक है, ये सारा था थ्योरी बेस्ड क्वेश्चंस। फिर उसके बाद हमारा आता है stack, queue, deque, linked list, binary tree theory, ठीक है। तो ये सारा जितना भी है ये प्रोग्राम्स के लिए इंपॉर्टेंट है और इसमें थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन एक दो आ सकता है। फिर उसके बाद है रिकर्शन का, रिकर्शन वर्सेस आइटरेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, यही एक डिफरेंस है इसमें रिकर्शन वर्सेस आइटरेशन। फिर उसके बाद direct recursion, indirect recursion, head recursion, tail recursion, augmented recursion, binary search, linear search, bubble sort, selection sort, insertion sort, method versus constructor, call by value versus call by reference, actual parameter versus formal parameter, fall through, new keyword and final keyword, ठीक है। तो ये पूरा ओवरऑल ना एक पूरा था कि जो आप पढ़ सकते हैं इस ये जो आपका एग्ज़ाम होगा उसके लिए, ठीक है। तो all the best for your exams and if you like this video then please like, share and subscribe. Thanks for watching.